हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी अश्कार बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का Study IQ IAS हिंदी में मेरा नाम है अतुल जैन और मैं आपके सामने लेकर आया हूँ आज की एक प्रमुखबर एक प्रमुख चर्चा तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत में और खास तौर पे उत्तर भारत के कुछ शेत्रों में किसान जो है वो सरकार के 53 प्रधर्शन कर हैं ये प्रधर्शन जो है ये पिछले कुछ समय से चल रहा है और प्रदर्शन कारी जो हैं वो बार-बार ये कह रहे हैं कि वो दिल्ली की सीमाओं में घुसेंगे, ताश्टिय राजधानी दिल्ली में वो लोग आएंगे और दिल्ली में आकर ये लोग अपना प्रदर्शन जो है सरकार के विरुद्ध करेंगे, सरकार निश्चेत तौर उनको दिल्ली में नहीं आने देना चाहती और उसका ऑव्यस कारण है कि पिछली बार 2020-2021 में जब ये प्रदर्शन कारी दिल्ली आए थे, जब तीन क्रशी कानूनों के विरुद्ध भारत में किसानों ने जबरदस प्रदर्शन किया था, जब ये किसान दिल्ली आये थे त आसी घटना नहीं चाहती, इसलिए फरकार जो है, इस बात पर काफी सजग है, काफी अडिग है कि हम उन्हें दिल्ली में नहीं आने देंगे, लेकिन साथ के साथ सरकार ये भी इस बार फुनिश्चित कर रही है, पिछली बार से थोड़ा अलग कि इस बार इन किसानों से निर करना है, आम तोर पर आपने देखा होगा, इन किसानों को आतंकवादी बुलाया गया, इन पर कड़ी कारवाई की गए, पुलिस कारवाई की गए, और सरकार ने हर स्तर पर इनको जो कहते हैं कि ये किसानों के प्रतिनिधी नहीं है या फिर राजनीती से प्रेरित हैं इस तरह का एक narrative चलाने की कोशिश की लेकिन जैसा कि हमने देखा कि एक लंबे विरोध के बाद आखिरकार ये सब सफल नहीं हुआ और सरकार को उनकी मांग माननी पड़ी इस बार कुछ ऐसा प्रतीत होता है कि सरकार क्योंकि शायद एक चुनावी वर्ष भी है तो सरकार इस बार वादा सजग है वादा सचेत है और वो पहले दिन से इन किसानों के साथ इंगेज करना चाहती है इनके साथ अपने संबंद जो है वो ठीक ठाक रखना चाहती है सरकार ये प्रयास कर रही है कि इन किसानों को किसी भी प्रकार से मना लिया जाए और इनकी मांगों पर गंभीरता पूरवक विचार करके जो भी संभव हो वो मांगे इनकी पूरी कर दी जाए तो इस मामले में एक बड़ा breakthrough एक बड़ी सफलता सरकार के हाथ लगी है और किसानों ने अपने जो ये प्रदर्शन है इसको दो दिनों के लिए रोग दिया है दो दिनों के लिए स्थगित कर दिया है ये क्या पूरा मामला है इसमें क्या बातचीत हुई ये मैं आपको बताऊंगा क्या समझोता हुआ है अगले 10 मिनिट में आपको मैं ये सब बताऊंगा लेकिन उसके पहले आपको बता दू कि भाई हमारा P2I बैच जो है वो कल से 17 तारिक से शुरू हो चुका है माप कीजेगा 17 तारिक को introduction class थी तो उसकी actual beginning जो हो रही है वास्तविक्ता में वो बैच जो शुरू हो रहा है 2999 में यानि कि 24,000 रुपए में इस बैच को प्राप्त कर सकते हैं ये याद रखिएगा P2I बैच है यानि कि हमारे 2025, 2026, 2027 में जो भी हमारे चात्र चात्रा हैं ये परिक्षा देने वाले हैं वो इस बैच से जुड़ सकते हैं इसमें आपको रोज 3 घंटे का live lecture मिलेगा आपको mentorship मिलेगी आपको इसमें daily practice questions मिलेगे, test series मिलेगी आपको इसमें notes मिलेगे और अगर आप prelims qualify करते हैं तो mains के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे, आवासी ये सुबधा आपको मिलेगी, आपको हमारे campus में रहने को मिलेगा और आपका जो रहना, खाना, पीना, इत्यादी, सब आपका इसी फीज के अंतरगत होगा, कोई अतरिक शुल्ग आपसे नहीं लिया जाएगा, तो आज आपको मैंने बताया, कि सरकार क्या प्रयास कर रही है, इस बार पहले दिन से सरकार ये कोशिश कर रही है, कि किसानों के साथ विवाद को जादा बढ़ने ना दिया जाए, और किसानों के साथ जो है, इस मामले को सुल्जा लिया जाए, तो आपने देखा होगा, कि आप तक तीन राउंड की बाद सरकार कर चुकी है 8 तारिको, 12 तारिको और 15 तारिको हाला कि ये तीनो राउंड जो है ये कुछ खास सफल नहीं रहे इनको हम निश्वल कह सकते हैं कि इनसे कुछ खास परणाम निकला नहीं और किसानों का अंदोलन चलता रहा फरकार ने एक और जो दिल्ली की सीमाएं हैं वहाँ पर एकदम छावनी जैसी तैनाती कर दी है, सेना है, दिल्ली पुलिस है, पैरा मिलिटरी फोर्सिद है ताकि कोई भी अप्री ए घटना यहाँ पर ना घट पाए और कोई भी जो है व्यक्ति, इस पूरे शेतर में ना आपाए, कोई भी व्यक्ति जो है इस पूरे मामले में, अनाधिकरत तोर पर दिल्ली में ना आपाए, इसके फरकार ने प्रयास किये हैं, लेकिन साथ के साथ जो है, इनसे बातचीत भी चल रही है, और इस बार आप अगर मंत्री भे देखेंगे, तो भारत के जो क्रेशी मंत्री है, मतलब बड़े-बड़े मंत्रियों को इस काम पर लगाया गया है, तो क्रेशी मंत्री भारत के जो है अरजुन मुंडा साहब, उनको जिम्मेदारी इसके अलावा भारत के जो वानिज्य मंत्री हैं प्यूश गोयल क्योंकि WTO से जोड़े हुए भी मामले हैं आयात से जोड़े हुए भी मामले हैं तो इसके लिए और प्यूश गोयल साहब ऐसे भी एक्सपर्ट मतलब हैं नेगोसियेशन में बातचीत में तो प्यूश गोयल स आप भी समिती में शामिल हैं इसके अलावा भारत के ग्रह राज्य मंत्री नित्यानंद राए भी इसमें शामिल हैं भारत के ग्रह राज्य मंत्री नित्यानंद राए साहब जो हैं वो भी इस पूरे मामले को सुल्जाने की कोशिश कर रही हैं और इसके अलावा भारत के के जाने माने नेता हैं और इन सभी को ये जिम्मेदारी दी गई है तो सरकार की गंभीरता हमको समझ आती है कि सरकार किस तरह से गंभीरता के साथ इस बार इस पूरे मामले को कि सरकार जो है इस बार इस पूरे मामले को ये करने का प्रयास कर रही है ठीक है तो ये जो है ये इ और कई बार क्या होता है, जो विरोध प्रदर्शन होते हैं, उसमें कई बार, कई सारी चीवे तो प्रदर्शनकारी ऐसी मांगता है, जो प्रदर्शनकारी को भी पता होता है कि ये नहीं मिलने वाली, और इसके मिलने का कोई औचित्ते नहीं है, जैसे किसान ये कह रहे हैं कि भारत WTO से निकल जाए, अब भारत जैसे बड़े देश का WTO से निकल जाना संभब नहीं है, भारत WTO में विकासशील देशों की तरफ से पक्षदारी करता रहा है, भारत WTO में लगातार संघर्श करता आया है, लेकिन WTO को छोड़ देना ये उचित नहीं है, भारत के लिए इस समय ये प्रासंगिक नहीं है, ये भारत नहीं कर पाएगा ऐसा प्रतीत होता है, ये बात सही है, अब तो इस तरह की जो मांगे हैं ये शायद नहीं हो सकती, इसके अरावा ये कहते हैं कि किसी भी तरह के क्रिशी आयात पर प्रतिबंद लगा दिया जाए, अब ये भी अब से प्रमुख मांग है, जो वास्तविक्ता में वो चाहते हैं, और जैसा आपको मैंने पहले भी बताया था, कि कुछ मांगे ऐसी होती हैं, जो अगर पूरी कर दी जाएं, अगर वो एक मांग सरकार मान ले, तो ये विरोज जो है, खतम हो जाएगा, तो वो मांग जो है वो नियूनतम समर्थन मूले की मांग है, किसान क्या चाह रहे हैं, कि जो एक नियूनतम समर्थन मूले है, MSP जो है, जो सरकार देती है, ये नियूनतम समर्थन मूले की सरकार जो है, कानूनी गैरेंटी प्रदान करे, ये किसान चाहते हैं, कि सरकार जो है, नियूनतम समर्थन मूले का स्वामी नाथन फॉर्मूला के तहट क्याल्कुलेशन होगा स्वामी नाथन फॉर्मूला क्या कहता है कि किसान की जितनी लागत है स्वामी नाथन फॉर्मूला क्या कहता है में स्वामी नाथन जिनको इस साल भारत रतन दिया गया है उन पर आधारित है उनका दिया हुआ फॉर्मूला है स्वामी नाथन फॉर्मूला क्या कहता है कि किसान की लागत का डेड़ गुना नियुन्तम समर्थन मूली होना चाहिए और लागत में वो श्रम वो भूमी की अवसर लागत और साथ के साथ जो किसान ने धन लिया होगा पूंजी की लागत इनको भी शामिल करने की बात करते हैं तो ये कहते हैं लागत में इन सब को जोड़ा रहना चाहिए और इस लागत का डेड़ गुना नियुन्तम समर्थन मूले होना चाहिए तो किसान ये कहते हैं कि इसको आप कानूनी दरजा दीजिए, इसको आप कानून जैसा बनाएए, ये कानून जब आप बनाएंगे तभी इसको उचित माना जा सकता है, ये बात जो है, ये किसानों की मांग है, सरकार जो है निश्चित तोर पे बहुत जादा इसके पक्ष में नहीं है, ये बात सही है, क्योंकि अंदर से ये बात हम सभी जानते है, ये बात clear है कि सरकार जो है जल्द, मतलब मेरे विचार में अगर चुनाव के बाद ये भारती जिनता पार्टी की सरकार दुबारा आती है, तो ये वापस आने के बाद यानि कि प्रधान मंत्री मोधी को अगर उनका तीफरा टर्म मिलता है तो अपने तीफरे टर्म में क्रशी फुधार उनकी एजंडा में बहुत ऊपर होंगे क्रशी सुधार की तरफ वो काम करना चाहेंगे तो क्रशी सुधार में एक उनका प्रमुख भाग जो होने वाला है वो होने वाला है क्रशी में निजी निवेश और क्रशी का बड़े पैमाने पर निजी करण ये जो है ये वो करने की कोशिश करने वाले हैं निजी कर्म तो खेर क्रशी निजी ही होती है भारत में लेकिन निजी निवेश जो है बड़ी-बड़ी कम्पनियां क्रशी में निवेश करेंगी ये सरकार का एक प्रमुख एजंडा होने वाला है और ये एजंडा तभी लागू हो पाएगा ये तभी सफल हो पाएगा अगर किसाद जो है वो अपना उत्पाद बेचने के लिए उद्योग पतियों से सहमती जड़ बना लेते हैं उनके साथ समझोता कर लेते हैं लेकिन अगर एक बढ़ता हुआ नियुन्तम समर्थन मूल उनके पास रहेगा तो इस सुधार की संभावना कम हो जाएगी इसी लिए सरकार इसको लेकर नौन कमिटल है सरकार जो है कभी भी एक गैर कानूनन तोर पे एक कानूनी MSP के पक्ष में नहीं है कि आपको हमें कानूनी MSP देंगे इसके पक्ष में सरकार नहीं है सरकार इस मांग को मानने को तयार नहीं है और ये बात हमने तीन कशी कानूनों के समय में भी देखी थी कि इस वाले मामले पर सरकार अड़ गई है इस मामले को यहां पर नहीं हो पाएगा वह इस बात जो है 7 पर अड़ गई थी और इस बार भी सरकार इस पर लगबग अड़ी हुई है तो अब कल को क्या हुआ इस पूरे मामले में एक अन्य राउंड की बातचीत हुई चौथे राउंड की बातचीत हुई जो रात को आठ बजे से रात को एक बजे तक चली और उसमें पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी शामिल हुए अपने आप में अच्छी बात है क्योंकि मतलब आम तोर पे देखा गया है कि जहां पर विपक्षी दलों की सरकारे होती हैं वो राज्य सरकारें इस प्रकार की बातचीत में इस प्रकार की सहयोग में भाग नहीं लेती हैं लेकिन यहां पर ऐसा नहीं हुआ तो भगवन मान भी इसमें शामिल हुए और इसक सहमती बनती है तब जाकर वो आगे और चीज़े अपना अंदोलन वापस लेंगे और अगर किसानों को लगता है कि यह फर्मूला ठीक नहीं नहीं है तो 21 तारिक से फिर वो अपना अंदोलन जो है दुबारा शुरू कर लेंगे तो सरकार ने क्या कहा है सरकार ने कहा है कि हम आपसे कोई कानूनी MSP का समझोता नहीं करेंगे लेकिन जो हमारे सहकारी संग है फरकार के ऐसे सहकारी संगठन है एक तो नफेद है तो फरकार ने कहा है कि हमारे जो सहकारी संगठन है भले ही वो NCCFO भले ही वो नफेद हो तो ये जो हमारे सहकारी संगठन है नफेद हमारा क्या होता है नफेद होता है राश्ट्रिय क्रशी सहकारी विपनन संग ये आपका नफेद होता है ठीक है ये क्रशी के मार्केटिंग के लिए जो है काम करता है और दूसरा आपका जो है राश्ट्रिय उपभोकता सहकारिता संग तो दो ने ये कहा कि भाई ये जो दो संगठन है ये आपके साथ ये किसानों के साथ क्या करेंगे एक पांच वर्ष का अग्रीमेंट करेंगे एक पांच वर्ष का ये एक अग्रीमेंट किसानों के साथ करेंगे और उसमें ये क्या कहेंगे ये कहेंगे कि भाई आपकी जो फसले हैं आपकी जो भी क्रॉप्ट हैं और उसमें भी खास तौर पे कौन सी क्रॉप्ट की बात की गई है इस बार इस बार बात की गई है दालों की उन्होंने कहा है आपकी दालों और मक्का इत्यादी की जो फसले हैं डाल वर मक्का इनकी जो फफले हैं पांच वर्ष के लिए उनको हम खरीदेंगे और कितनी मातरा में खरीदेंगे असीमित मातरा पर खरीदेंगे ठीक है तो आपके MSP पर ये दो संगठन जो हैं ये आपकी डालों के जो भी उत्पादन हैं उनको हम क्योंकि मतलब MSP का मतलब यह है ना कि आप असीमित मातरा में खरीदें उस पर कोई अपर कैप ना हो तो आप याद रखें कि इसको जो है हम इसको हम असीमित मातरा पर ये दो संगठन जो है अगले 5 सालों के लिए खरीदेंगे ये बात की गैरंटी देने को सरकार तयार हो गई है कि का 5 सालों के लिए लेकिन इन कुछ फसलों पर बाकी फसलों पर नहीं ठीक है किसानों की जो बाकी मांगे थी कि उनका गर्दा माफ किया जाए मुकद में वापस लिए जाए तो इन पर इन संगठनों ने कहा है कि भई सरकार को हम 2 दिन का समय दे रहे हैं तो अब ये जो आपक कि याद रखने वाली एक बात ये भी है कि अक्षर मैंने देखा है कि लोग MSP का भूत ज़्यादा खुलकर समर्थन करते हैं चात्र जो होते हैं कि ये मिलना चाहिए किसानों के लिए आवश्यक है पर इसमें एक पक्ष ये भी होता है कि अगर आप MSP के कारण देश का जो क्र वर्तित हो रहा है वो काफी हद तक प्रभावित होता है तो MSP के कारण क्या हो गया है आप देखेंगे जैसे पंजाब जो है पंजाब सरकार Supreme Court गई थी और वहाँ पर उन्होंने याग रहे किया था कि केंद्र सरकार पंजाब से MSP हटा ले खास तोर पे धान के लिए यहाँ पर हमारे यहाँ कमसे कम धान पर MSP ना दे तो यह भी बहुत आवश्यक है MSP के इस पक्ष को भी समझना जरूरी है कि क्या MSP एक बहुत नितांत आवश्यकता है किसानों के लिए या फिर वो एक सिर्फ उनकी आजीविका के लिए आवश्यक है तो इसका एक सम्मानी उपाय निकाला जाना आवश्यक है तो अभी के लिए सरकार के लिए बड़ी सफलता है कि अगले दो दिनों के लिए वो कमसे कम इस आंदोलन का मोमिंटम तोड़ पाई है अभी के लिए इतना ही लेकिन जाने के पहले आपको एक बर दुबारा से रिमाइंड करा दूँ कि भाई हमारा P2I badge जो है उसकी classes जो है economics की शुरू हो रही है आज से आज शाम 6 बजे से शुरू होगी तो आप AJ Life Code लगा के 23.999 में जुड़ जाईए P2I badge है अपनी तयारी को organize कीजिए सही आकार दीजिए या आपके लिए बहुत आवश्यक है मेरे इस पत्र से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हिंदी में UPSC की तयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQIAS Hindi